Wisdom capsule message by Sirshree. छोटे संदेश, गहरे संकेत।
जीवन जो खेल चल रहा है उसके क्या नियम है, क्या सिद्धांत है, किन नियमों पर यह खेल चलता है, यदि कोई जान जाए तो यह आनंद दे सकता है और वह उद्देश्य पूरा होगा जो पूरा करने के लिए इंसान का जन्म मिलता है, जिसके लिए इंसान पृथ्वी पर आया है। क्योंकि इंसान के पास ही कुछ ऐसी शक्तियां हैं जो किसी जानवर में नहीं है। इंसान के पास ही विचार करने की शक्ति है, मगर वह विचार किस तरह कर रहा है, इंसान क्या सोच रहा है। इंसान के सामने भी कुछ चीजें आती है, पैसा आता है, शोहरत आती है, रिश्ते नाते आते हैं, कला होती है कोई, इन सबको देखकर वह क्या सोच रहा है, और वह सोच बताती है कि उस इंसान के अंदर कितनी मान्यताएं हैं, कितने अजम्पशन है, कितने धोखे हैं। अगर उस मान्यता को प्रकाश में लाया जाए तो एक बहुत बड़ा चमत्कार हो सकता है। वह चमत्कार इसलिए क्योंकि सारे दुख जो उन मान्यताओं की वजह से है टूट जाएंगे। कुछ समय पहले वह दुखी था और ज्ञान मिलते ही सारे दुख समाप्त हो गए। जैसे कोई इंसान तालाब के किनारे खड़ा हो और उसकी परछाई पानी पर गिर रही हो और पानी हिल रहा है, कोई कहे देखो तुम्हारी परछाई जो है कांप रही है, तो वो क्या कहेगा? इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि मेरी परछाई कांप रही है, मैं नहीं। वो क्या कहेगा कि मेरी परछाई कांप रही है, मैं नहीं। यह विचार वह कर पाया तो उस वजह से क्या उसे दुख होगा कि मेरी परछाई क्यों कांप रही है? मगर ठीक यही गलती इंसान करता है जब वो कहता है मेरा मन अशांत है।
और कोई कहे मेरा मन अशांत है और उसे बताया जाए अच्छा तुम्हारा मन अशांत है, तुम तो नहीं ना, तो तुम्हें क्या तकलीफ है? जैसे परछाई कांप रही है, तुम्हें कोई तकलीफ नहीं है, वैसे मन कांप रहा है, मन में कोई डर, चिंता, व्याकुलता है, तुम्हें इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। यह सुनकर इंसान वह विचार नहीं कर पाता जो उसे करना आना चाहिए। क्यों नहीं कर पाता? क्योंकि चारों तरफ जो लोग बात कर रहे हैं उसी मान्यता के हिसाब से बात कर रहे हैं। जब सभी एक ही तरह से बात करते हैं वही हमें सत्य लगता है। अगर किसी गांव में सभी लोगों को कम सुनाई देता है तो सभी एक दूसरे से चिल्लाकर बात करेंगे। और कोई बाहर गांव का आकर कहे कि तुम इतना चिल्लाकर बात क्यों करते हो, वो कहेंगे पागल है क्या, सभी ऐसे ही बात करते। वो कहेगा चिल्लाने की जरूरत नहीं है, कान का इलाज करवाने की जरूरत है। मगर कोई नहीं मानेगा, क्योंकि सभी चिल्लाकर बात कर रहे हैं तो वो नॉर्मल लगता है। जो बीमारी सभी को है वो बीमारी लगती नहीं। जब कुछ लोगों को होती है तो लोग बाकी कहते हैं ये बीमारी तुम्हें है। तो ऐसी कौन सी बीमारी है जो सभी को लगी है और उससे बाहर आने को ही आत्म साक्षात्कार, सेल्फ रियलाइजेशन, स्वयं बोध या जीवन में पूर्णता प्राप्त करना, खुलना, ऐसा कहा गया। ऐसी क्या विचार शक्ति हम शुरू करें? यदि आपके अंदर वह विचार शुरू हो जाए कि हम अपने आप को क्या मानकर जी रहे हैं, हालांकि कहते हैं कि मेरा मन, मेरा शरीर, मगर अपने आप को वही मानकर जीते हैं। जैसे शर्ट हमारी फट जाए तो हम ये कभी नहीं कहते कि मैं फट गया, मगर शरीर के साथ कुछ हुआ तो यही कहते मुझे हुआ। एक जगह कितना बढ़िया कॉमन सेंस है हर एक को, व्यवहारिक बुद्धि कितनी बढ़िया है कि भाई शर्ट फट गई तो मैं नहीं फटा, मगर वही व्यवहारिक बुद्धि कहाँ चली जाती है, जब शरीर पर कुछ पीड़ा आई तो कहता है मुझे पीड़ा आई, हालांकि हमेशा यही कहता है ये मेरा शरीर है। तो वह विचार वह क्यों नहीं कर पाता, उस वक्त उसे याद क्यों नहीं आती?
क्या वह देख रहा है चारों तरफ जिस वजह से वह विचार उसके अंदर उठता ही नहीं? समझ में आए कि हमारे विचारों में क्या परिवर्तन आता है जब हम कोई चीज घर में रखते हैं। ये विचारों की शक्ति है जो आपके अंदर पॉजिटिव चीजों को लाती है, आपकी तरफ अट्रैक्ट करती है। happy thoughts आपने शब्द सुना, ये happy thoughts क्या करेंगे? भले आपके घर का दरवाजा उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम की तरफ नहीं हो, मगर विचार किस तरह के चल रहे हैं। तो ये विचार कैसे बदलेंगे? जब हमारी विवेक शक्ति जागृत होगी। सत्य और असत्य के बीच में फर्क कैसे जाने, और तभी हम पूर्ण खिल पाएंगे, खुल पाएंगे। पेट में बच्चा सुकड़ा होता है, वो बाहर आना चाहता है, खुलना चाहता है। हमारे अंदर भी कुछ खुलना चाहता है। क्या हम खुलने को तैयार है? कुछ प्रयोग करने को तैयार है? हमारी विचारधारा किस तरह की है? इंसान की सोच उस अनुभव तक जा सकती है। तो क्यों ना हम अपने विचारों को एक दिशा दें और सुबह से लेकर रात तक सारे कामकाज करते हुए उस अनुभव पर स्टेबलाइज हो जाए, उस अनुभव का आनंद लेते हुए काम करे। अगर कोई ऐसी अवस्था है, अगर कोई ऐसी अवस्था दुनिया का एक इंसान प्राप्त कर सकता है तो सभी की संभावना है। तो आपकी जो संभावना है आनंद प्राप्त करने की, खुलने की, खिलने की, पूर्णता प्राप्त करने की, वो जल्द से जल्द आपको मिल जाए।
इस विषय पर और विस्तार से मार्गदर्शन पाने के लिए आप इस वीडियो का लाभ ले सकते हैं, जिसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही अपने अभिप्राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारे happy thoughts tejgyan और Sirshree Tejgyan चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।